Surkhiyon में।
नमस्कार, बहुत स्वागत आप सबका कार्यक्रम Surkhiyon में। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने पिछले दिनों देश भर के विद्यार्थियों से परीक्षा पर चर्चा की। उन्होंने इस दौरान बच्चों की जिज्ञासाओं, आकांक्षाओं और अपेक्षाओं को जाना और उन्हें पूरा करने की दिशा में प्रभावी कदम उठाने की बात भी कही। ऐसे तो जीवन में कई बड़े इम्तिहान आते हैं, लेकिन विद्यार्थियों के लिए परीक्षा के दिन सबसे मुश्किल भरे होते हैं। वे मानसिक दबाव महसूस करते हैं, कई बार तो डिप्रेशन में चले जाते हैं। ऐसे में अगर देश के प्रधानमंत्री, जो लोगों के लिए किसी प्रेरणा से कम नहीं है, वे उनसे बात करें, उनकी समस्याओं को सुने, समझे और उसका निराकरण करें, तो बच्चों पर निश्चित ही इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसी बारे में हम बात करेंगे। आज हमारे साथ सोमित श्रीवास्तव जी मौजूद हैं। आप उपायुक्त, केन्द्रीय विद्यालय संगठन, भोपाल। बहुत बहुत स्वागत है श्रीवास्तव जी आपका।
नमस्कार।
बहुत ही चर्चित कार्यक्रम हो गया है परीक्षा पर चर्चा। हर साल बच्चों को इसका इंतजार रहता है। इस पूरी पहल को किस तरह से आप देखते हैं परीक्षा पर चर्चा को?
सभी को नमस्कार। ये परीक्षा पे चर्चा ये एक बहुप्रतीक्षित वार्षिक कार्यक्रम है और सन 2018 से हर वर्ष ये परीक्षा के पूर्व आयोजित किया जाता है, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री विद्यार्थियों के साथ वार्ता करते हैं, उनके मनोभावों को सुनने का प्रयास करते हैं और उनके कुछ समस्याओं का समाधान करते हैं। तो 2018 से ये कार्यक्रम अनवरत रूप से चल रहा है और इस वर्ष भी परीक्षा पे कार्यक्रम, परीक्षा पे चर्चा का ये कार्यक्रम गत वर्षों की भांति संपन्न हुआ और जिसमें देश और विदेश के करोड़ों विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री जी को डायरेक्ट सुना और कुछ विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री जी को प्रश्न भी पूछे और जिनके उत्तर और जिनके समाधान उन्होंने दिए।
तो इस बार का ये जो कार्यक्रम था, पिछले के जो कुछ कार्यक्रम हमने देखे, 2018 से ये लगातार ये कार्यक्रम चल रहा है, किस तरह से उन कार्यक्रमों से भी अलग था और जो दूसरे कार्यक्रम लगातार बच्चों को लेकर होते रहते हैं उनसे भी किस तरह से ये भिन्न है?
वैसे तो यह कार्यक्रम पूर्व श्रृंखला के अनुसार ही चला, परंतु इस बार के कार्यक्रम में अभिभावकों के द्वारा भी कुछ प्रश्न पूछे गए और इसमें विद्यार्थियों के परीक्षा से संबंधित जिज्ञासाओं को तो शमन किया ही गया और साथ ही साथ कुछ और भी ज़िंदगी के जो आयाम हैं उन आयामों को भी प्रधानमंत्री जी के द्वारा स्पर्श किया गया। और इस तरीके से मैं मानता हूँ कि इस वर्ष का कार्यक्रम जो है गत वर्षों की तुलना में ज़्यादा व्यापक था और इसमें ज़्यादा स्टूडेंट्स का भी participation in terms of number अगर देखा जाए तो मुझे लगता है इस वर्ष ज़्यादा विद्यार्थियों ने इसमें प्रतिभागिता करी।
जी। जी। श्रीवास्तव जी, परीक्षा पर जब भी हम बात करते हैं तो एक शारीरिक दबाव होता है कि फिट रहना है, क्योंकि अगर फिजिकली फिट नहीं होंगे तो हो सकता है एग्ज़ाम ठीक से न दे पाएँ। मानसिक दबाव तो बहुत रहता है, लेकिन ये सिर्फ बच्चों पर नहीं रहता, कहीं ना कहीं माता-पिता पर भी रहता है, शिक्षकों पर भी रहता है। बच्चों का रिजल्ट जो है अल्टीमेटली ये डिसाइड करता है कि शिक्षकों का रिजल्ट कैसा रहा। तो ऐसे में कई बार ये रेसिप्रोकेट भी होता है। माता-पिता का या अभिभावकों का जो एक दबाव होता है मानसिक, वो बच्चों पर वो कहीं ना कहीं थोपने की कोशिश करते हैं। शिक्षकों के साथ भी यही होता है। ये कार्यक्रम इस लिहाज से भी जो आपने मेंशन भी अभी किया कि अलग है कि यहाँ पर सिर्फ बच्चों से बात नहीं होती, यहाँ पर अभिभावकों से भी बात होती है, शिक्षकों से भी बात होती है, उन तक भी अपनी बात पहुँचाई जाती है, उनको भी मोटिवेट किया जाता है। तो उस लिहाज से अगर हम एक पेरेंट या अभिभावक के लिहाज से देखें, एक शिक्षक के लिहाज से भी देखें, तो ये कार्यक्रम कितना सफल है?
मुझे लगता है कि यह कार्यक्रम पूरी तरीके से सफल रहा और इसमें अभिभावकों अभिभावकों के द्वारा भी प्रश्न पूछे गए, शिक्षकों के द्वारा प्रश्न तो नहीं पूछे गए, मगर अभिभावकों के प्रश्न जो पूछे गए वो सब इस प्रकृति के प्रश्न थे जिनका कि सरोकार शिक्षकों के साथ भी जुड़ता है।
जी। जी।
और एक जो विशेष बात मुझे लगी इस बार के कार्यक्रम में कि उन्होंने सिर्फ परीक्षा तक ही अपने आप को सीमित नहीं किया प्रधानमंत्री जी ने, बल्कि जीवन के उन पहलुओं को भी स्पर्श किया जिनसे हमारी ज़िंदगी में एक सकारात्मकता आती है और विद्यार्थियों का और अभिभावकों का जीवन के प्रति जो दृष्टिकोण है वो एक इंक्लूसिव, जिसको एक समावेशी दृष्टिकोण कहते हैं, जिसमें जीवन के विभिन्न आयामों को भी स्पर्श कर लेना उचित होता है।
जी।
यह भी इस बार के कार्यक्रम की विशेषता थी।
जी। जैसा कि आपने कहा भी कि विद्यालय में जो अध्ययनरत विद्यार्थी हैं उन पर बहुत गहरा प्रभाव अभिभावकों का पड़ता ही है। आप ये भी बता रहे हैं कि किस तरह से इस कार्यक्रम में अभिभावकों से जो बात की गई या जो बात सब तक पहुंचाई गई वो किस मायनों में और ज़्यादा प्रभावशाली रही। तो ऐसे में कोई ऐसा संदेश जो आपको याद रहा जो अभिभावकों के लिए ख़ास तौर पर दिया गया हो?
हाँ, एक बिंदु जो मुझे विशेष लगा वो ये कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि अभिभावकों को अपनी जो रुचियाँ हैं, उनके अपने जो कंसर्न्स हैं, उनकी अपनी जो प्रेफरेंसेस हैं, वो हमें विद्यार्थियों के ऊपर आरोपित नहीं करनी चाहिए।
जी।
प्रायः अक्सर ऐसा देखा गया है कि पेरेंट्स अपने फेलियर्स, अपने कंसर्न्स, अपने फियर्स और अपनी होप्स, एस्पिरेशंस को बच्चों के ऊपर बड़ी तीव्रता के साथ आरोपित कर देते हैं। वो ये मानते हैं कि बच्चे उनके उन सपनों को पूरा करेंगे जिन सपनों को वो संभवतः पूरा नहीं कर पाए किन्हीं कारणों की वजह से। तो प्रधानमंत्री जी का यह कहना सभी अभिभावकों को कि आप अपने विद्यार्थियों को आ, ऐसा न समझें कि वे आपकी आ, उन सपनों को पूरा करने के उपकरण हैं जिन सपनों को आप किन्हीं कारणों से नहीं पूरा कर पाए। तो हमें विद्यार्थियों को या अपने बच्चों को उनके नज़रिए से ही देखना चाहिए और उनके अपने जो लाइकिंग्स हैं, उनकी अपनी जो प्रेफरेंसेस हैं, उन प्रेफरेंसेस के अनुसार उन्हें जीवन में चुनाव करने का मौका अभिभावकों को देना चाहिए और उसके लिए उनके अंदर साहस पैदा करना चाहिए। अगर विद्यार्थी कोई साहसिक चुनाव करना चाहता है तो अभिभावकों का ये दायित्व है कि विद्यार्थी की इस स्वतंत्रता में वो किसी भी तरीके से बाधा न बने और बल्कि पूरे उत्साह के साथ विद्यार्थी का जो अपना सोच है, उसकी अपना जो, उसकी अपनी जो आकांक्षा है, उसकी अपनी जो ड्रीम है, उस ड्रीम को परसू करने के लिए एज अभिभावक जो आप कुछ कर सकते हैं, वित्तीय रूप से जो मदद कर सकते हैं, शारीरिक रूप से जो मदद कर सकते हैं और उत्साह और प्रेरणा जो प्रदान कर सकते हैं, वो सब एक अभिभावक के रूप में हमें करना चाहिए। यह संदेश प्रधानमंत्री जी का मेरे विचार से बहुत समीचीन लगा और मुझे तो हृदय स्पर्श किया और मैं इसको मानता हूँ कि ये संदेश अगर अभिभावकों के स्तर तक पहुँचेगा तो देश का बहुत भला होगा।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही प्रधानमंत्री जी ने। उन्होंने कहा कि माता-पिता और शिक्षकों के अधूरे सपनों को बच्चों पर ना थोपा जाए। और आमतौर पर ये देखा भी जाता है, जब कोई बच्चा पैदा होता है तो आमतौर पर जो माता-पिता है वो तभी से ये तय कर लेते हैं कि हमारा बच्चा बड़े होकर डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, मैनेजमेंट में जाएगा। तो इस तरह से कई बार वो जब धीरे-धीरे बच्चा बड़ा होता है तो उस पर एक अधूरे सपने को थोपने जैसा ही हो जाता है। श्रीवास्तव जी, आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, चूँकि आप बच्चों से भी आपकी मुलाकात होती है, उनके अभिभावकों से भी कभी मुलाकात आपकी होती है, कोई बदलाव इन पिछले चार पाँच सालों में आप में नज़र आया कि अब जब इस तरह से प्रधानमंत्री, जो कि पूरे देश के मुखिया हैं, जो एक वर्ल्ड लीडर हैं, वो बच्चों से बात कर रहे हैं, अपनी बात अभिभावकों तक पहुंचा रहे हैं, शिक्षकों तक पहुंचा रहे हैं, तो कोई बदलाव नज़र आ रहा है खासकर अभिभावकों में?
हाँ, अभिभावकों में भी कुछ सकारात्मक बदलाव जो मैंने नोटिस किए हैं पिछले चार पाँच वर्षों से, वो ये कि वो विद्यार्थियों और अपने बच्चों को ज़्यादा स्वतंत्रता देने में अब उनकी रुचि दिखाई देती है। जो आज का एक जो वैश्विक परिवेश है, ग्लोबलाइज्ड एनवायरनमेंट है, इस ग्लोबलाइज्ड एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट में और बहुत सारे अवसर उत्पन्न हो रहे हैं। एक तरफ जहाँ प्रतियोगितात्मकता बढ़ रही है, कंपटीशन, लेवल ऑफ कंपटीशन बहुत इंटेंस हो गया है। इस बात को भी प्रधानमंत्री जी ने भी अपने उद्बोधन में कहा कि एक तरफ प्रतियोगिता का स्तर बहुत तीक्ष्ण और तीक्ष्ण से तीक्ष्णतर होता जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ इसका एक जो सकारात्मक पक्ष वो ये है कि इसके साथ साथ अवसर भी अनेक उपलब्ध हो रहे हैं, नए नए अवसर बनते जा रहे हैं और उन नए नए अवसरों को भी विद्यार्थियों के समक्ष एज टीचर्स का ये कर्तव्य है, अभिभावकों का भी कर्तव्य है और जो शिक्षण कार्य में जो जो कार्य, जो कर्मी हैं उनका भी ये परम दायित्व है कि वो इन नए अवसरों को सृजित करें, इनकी पहचान करें और विद्यार्थियों के समक्ष इन अवसरों को प्रस्तुत करें कि ये भी अवसर आपके समक्ष हैं, आप चाहें तो इन अवसरों को अपने जीवन में आजमा सकते हैं। तो पिछले चार पाँच वर्षों में ये जो नए अवसर उपलब्ध हो रहे हैं, इन अवसरों को विद्यार्थियों से परिचित कराया जा रहा है और अभिभावकों को भी परिचित कराया जा रहा है और अभिभावकों में भी एक ग्रेटर एक्सेप्टेंस एक दिखाई देता है।
जी। हम्म।
एक आज से करीब पंद्रह बीस साल पहले अगर आप देखें तो अभिभावकों के पास बड़े सीमित विकल्प होते थे कि वही इंजीनियरिंग, मेडिकल, टीचिंग, यही सब एक गिने चुने प्रोफेशन रहते थे और इन्हीं प्रोफेशंस में वो बच्चों को एक एक तरीके से उनको उनको लीड किया जाता था।
जी। बिल्कुल।
लेकिन आज जो है बहुत सारे नए अवसर उपलब्ध हो गए हैं और इसमें तकनीक का बहुत बड़ा इस्तेमाल है, इंफॉर्मेशन सूचना जो क्रांति है उसका भी बहुत बड़ा रोल है।
बिल्कुल।
तो इसमें बहुत सारे नए नए अवसर उत्पन्न हो रहे हैं और इन अवसरों का लाभ उठा करके विद्यार्थी अपना जीवन जो है बहुत आसान बना सकते हैं और बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूटिंग भी बना सकते हैं। समाज में अपना, अपनी सेवाओं से वो कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जिससे उनको जीवन में एक बड़ा सेटिस्फैक्शन, संतोष प्राप्त होगा।
और एक तरह से जो पूरा निचोड़ था वो आपने निकाल कर सामने रख दिया। और वाकई में इससे पहले हम कहते थे कि बच्चों के लिए एक्सपोजर बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम ये नहीं समझ पाते थे कि अभिभावकों के लिए भी एक्सपोजर उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं फैसिलिटेट बच्चों को वो ही करते हैं। तो ऐसे में इस कार्यक्रम के ज़रिए वो भी हो पा रहा है। श्रीवास्तव जी, आपसे जानना चाहेंगे कि आपके विचार में पूरे कार्यक्रम में वो कौन से महत्वपूर्ण बिंदु रहे जिन्होंने शिक्षण संस्थाओं को और भारत के प्रधानमंत्री को सोचने के लिए विवश कर दिया हो, ऐसी कोई बात पूरे कार्यक्रम में?
प्रधानमंत्री जी ने जब ये कार्यक्रम अपनी समाप्ति की ओर था तब दो चार बिंदु प्रधानमंत्री जी ने जो स्पर्श किए वो उनका मैं यहाँ पे उनका रेफरेंस देना चाहूँगा।
जी।
एक तो किसी विद्यार्थी ने शायद पूछा था जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि हमें गुणों का पुजारी बनना चाहिए और ये एक ग्लोबल एट्रीब्यूट है।
जी।
मैं इसको मानता हूँ कि आज के ग्लोबलाइज्ड एनवायरनमेंट में हम लोग, हम लोगों के अंदर एक ग्लोबल एट्रीब्यूट्स, एक, एक हमारी व्यक्तित्व में एक ग्लोबल डिज़ायरेबल एट्रीब्यूट्स होने चाहिए और ये ग्लोबली डिज़ायरेबल एट्रीब्यूट्स में ये एक बहुत बड़ा एट्रीब्यूट है कि हम गुणों की कदर करें।
जी। हम्म।
किसी भी व्यक्ति में, चाहे वो भले ही हमारा दुश्मन ही क्यों ना हो, हमारा कोई ऐसा मुल्क जो हमारा दुश्मन मुल्क ही क्यों ना हो, अगर वहाँ कुछ अच्छा हो रहा है तो हमें उसे एक्नॉलेज करना चाहिए, हमें उसे अप्रिशिएट करना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि हम भी उस गुण को इम्बाइब कर सकें।
जी।
तो इसी बात को प्रधानमंत्री जी ने बड़ी ऐसे लहजे में कहा जो कि विद्यार्थियों के समझ में बहुत आसानी से आता है और जो उन्होंने एग्जैक्ट फ्रेज जो उन्होंने इस्तेमाल किया वो यही था कि हमें गुणों का पुजारी बनना चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
तो जहाँ कहीं भी एक अच्छा स्पार्क, जहाँ कहीं भी ब्रिलियंसी नज़र आए, उस ब्रिलियंस को हमें जो है अप्रिशिएट करना चाहिए और हमें भी इम्बाइब वो गुण अपने अंदर विकसित करने की कोशिश करनी चाहिए। और एक बिंदु जो अभी जिसका ज़िक्र मैंने थोड़ी देर पहले किया कि अभिभावकों को, विद्यार्थियों को विद्यार्थियों को अपने सपने पूरा, अपने उन सपनों को पूरा करने का उपकरण नहीं मानना चाहिए जिन सपनों को वो किन्हीं कारणवश नहीं पूरा कर पाए।
जी।
उनके उनके जो बच्चे हैं वो वो उनके ओनर नहीं हैं, ये हमें मानना चाहिए। अभिभावकों को मानना चाहिए कि हमारे बच्चे हमारे ओनर नहीं हैं, मतलब हम उनके ओनर नहीं हैं।
जी।
We don't own our children.
Right.
हम अधिक से अधिक उनके विकास में हम उनकी हेल्प करने के लिए ये दायित्व हमको दिया गया है, तो उनको विकसित होने में, उनको पुष्पित पल्लवित होने में जितनी भी मदद हम कर सकें वो हमें करना चाहिए।
हम्म हम्म।
एक और बिंदु जो मैं यहाँ पे मुझे अचानक से स्मरण आया, जो उन्होंने कहा कि जो विद्यालयी जीवन है उसमें खेल का महत्व, जैसे अभी तक शिक्षण संस्थानों में ये माना जाता था कि खेल एक अतिरिक्त कार्य है, मेन कार्य शिक्षण है और खेल कूद, नाच गाना ये सब अतिरिक्त क्रियाकलाप हैं, या इसको पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप कहा जाता था।
जी। जी। हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा कि अब खेल अतिरिक्त कार्यक्रम नहीं है, बल्कि ये मुख्य कार्यक्रम के साथ इसको जोड़ दिया गया है।
जी।
मतलब खेल के साथ खेल के सीखना, learning while playing and playing while learning, इन दोनों को बिल्कुल मिक्स कर दिया गया है।
हम्म।
खेल अब अतिरिक्त कार्यक्रम ना होकर के मुख्य कार्यक्रम ही हो गया है। शिक्षण और क्रीड़ा ये दोनों एक हो गए, इनका दोनों का अमलगमेशन कर दिया गया है।
जी।
ये एक बहुत अच्छी बात है और प्रधानमंत्री जी ने बहुत सुंदर लफ्ज़ों का भी इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि अगर हम खेलेंगे नहीं तो हम खिलेंगे नहीं, और अगर हम खिलेंगे नहीं तो हम खुलेंगे भी नहीं।
वाह।
तो खेलना, खिलना और खुलना, खुलना का तात्पर्य एक्सपेंशन से है, व्यक्तित्व का विकास हो और व्यक्तित्व एक्सपैंड करे।
जी। हम्म।
तो ये खेलना, खुलना, खिलना प्रधानमंत्री जी के अपने चयनित शब्द हैं और ये शब्दों के माध्यम से जो विचार उन्होंने लोगों तक पहुंचाया, वो बहुत प्रभावी ढंग से पहुंचा होगा, ऐसा मेरा दृढ़ विश्वास है।
बिल्कुल, और उन्होंने ये भी कहा कि छात्रों को आत्मनिरीक्षण भी करते रहना चाहिए और देखना चाहिए कि कौन सी कमजोरियाँ उन्हें आगे बढ़ने से रोक रही है। युवाओं के लिए उन्होंने ये भी बताया कि अपार संभावनाएँ हैं, हो सकता है कंपटीशन बहुत बड़ा हुआ हो, लेकिन आपके पास संभावनाएँ इतने हैं, अवसर इतने हैं कि आपको कोई ना कोई आपकी काबिलियत के हिसाब से काम ज़रूर मिलेगा, तो इसके लिए निराश ना हो और परीक्षा के जो रिजल्ट है उन पर तो बिल्कुल भी उनसे निराश ना हो। हम हमेशा कहते हैं कि बच्चे जो हैं they are the torch bearers of our society. भारत के भविष्य को बेहतर बनाने के लिए शिक्षण क्षेत्र में और विद्यार्थियों के हित में क्या विशेष प्रयास हो रहे हैं और जो विद्यार्थी हैं खास तौर पर वो किस तरह से इनमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कर सकते हैं?
बिल्कुल, मैं ये मानता हूँ कि विद्यार्थियों को जब विद्यालय में वो रहते हैं, बारह वर्ष तक उनका विद्यालयी जीवन होता है, उसके बाद और पाँच छः साल कॉलेज में वो पढ़ते हैं, तो ये एक पंद्रह बीस साल का जो उनका शुरू का जो अनुभव है, ये उनके आगे आने वाले जीवन की तैयारी है।
जी।
तो इसका सीधा मतलब ये निकला कि आगे आने वाला जो वक्त है, आगे आने वाला जो वक्त की जो परिस्थितियाँ हैं, उनकी जो चुनौतियाँ हैं, उनके जो कंसर्न्स हैं, क्या उन सब चुनौतियों, उन सब कंसर्न्स के बारे में विद्यालय में बताया जा रहा है या नहीं बताया जा रहा है?
जी।
क्या उन दोनों में कोई कनेक्ट है या अभी भी डिस्कनेक्ट है?
हम्म।
अगर डिस्कनेक्ट है तो वो डिस्कनेक्ट को हमें दूर करना है और हमें अपनी जो एजुकेशन है वो लाइफ ओरिएंटेड बनानी है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी इस बिंदु को बहुत संजीदगी के साथ उठाया गया है कि एजुकेशन को लाइफ ओरिएंटेड बनाया जाए और परीक्षा को भी, क्योंकि एजुकेशन से ही जुड़ा हुआ विषय परीक्षा भी है, एग्जामिनेशन सिस्टम, तो एग्जामिनेशन सिस्टम को भी लाइफ ओरिएंटेड बनाया गया है।
बिल्कुल।
मुझे याद है कि अगर आप पिछले आज से 10 से 15 साल पहले के प्रश्न पत्र उठाएँ तो प्रश्न पत्रों का ज़्यादातर हिस्सा मेमोरी रिकॉल से संबंधित होता था, जिसमें कोई प्रश्न है, बच्चे ने अगर उस प्रश्न का उत्तर याद कर रखा है तो वो आराम आसानी से उसका उत्तर लिख देता था।
जी।
जिसने उस उत्तर को नहीं याद रखा है या उसने उस प्रश्न को पहले से नहीं पढ़ रखा है, वो उसका उत्तर लिखने में असमर्थ होता था। लेकिन अब प्रश्न पत्र का प्रारूप काफ़ी हद तक बदल गया है और ये बदलाव की प्रक्रिया जारी है, निरंतर रूप से जारी है और आगे आने वाले वर्षों में प्रश्न पत्र का प्रारूप बिल्कुल बदल जाएगा और इस तरीके का हो जाएगा कि अगर विद्यार्थियों के अंदर एबिलिटीज़ है, विषय से संबंधित दक्षताएँ हैं, जैसे मैं उदाहरण के लिए गणित का लूँ तो गणित में जो जो मूलभूत दक्षताएँ हैं, जैसे कंप्यूटेशन है, गणना करना है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, ये जो दक्षताएँ अगर विद्यार्थियों के अंदर विकसित हैं तो इससे बिल्कुल असर नहीं पड़ता है कि प्रश्न पत्र में आया हुआ प्रश्न उन्हें उसने पहले से पढ़ा है या नहीं पढ़ा है।
जी। हम्म।
अगर उसके अंदर कैपेसिटी है, दक्षताएँ हैं, एबिलिटीज़ हैं, तो वो बड़ी आसानी से उस प्रश्न का उत्तर वो लिख पाएगा और अब उसका जो भी उसने सीखा है अपनी दक्षताओं को अप्लाई कर पाएगा और अप्लाई करके उसका उत्तर लिख पाएगा। इसी तरीके से विज्ञान में है, सामाजिक विज्ञान में भी है, इसमें केस बेस्ड क्वेश्चंस जिसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई होगी और उसी इन्फॉर्मेशन के आधार पे विद्यार्थियों को निष्कर्ष निकालना होगा।
जी।
जनसंख्या से रिलेटेड कोई पैसेज दे सकते हैं या कोई बार डायग्राम दे सकते हैं या कोई हिस्टोग्राम दे सकते हैं जिसमें कुछ स्टेटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी विद्यार्थियों के सामने उपलब्ध है। उस जानकारी के आधार पे और अपनी दक्षताओं का इस्तेमाल करके उसको निष्कर्ष निकालने होंगे और जिस विद्यार्थियों के अंदर दक्षता है वो उनका निष्कर्ष निकाल करके और उस प्रश्न का उत्तर भली भांति दे पाएगा। तो ऐसा ये जो बदलाव हो रहे हैं और निरंतर रूप से हो रहे हैं, ये मुझे लग रहा है कि बड़ी सकारात्मक बदलाव हैं और इससे विद्यार्थी जो है वो जब जीवन जीवन में अपने कार्यक्षेत्र में उतरेगा तो वो पाएगा कि मैं जीवन की चुनौतियों को बड़े आसानी से हैंडल कर सकता हूँ, बिना किसी भय के और बिना किसी आ, और किसी समस्या के, बड़े साहस के साथ और बड़ी बड़ी प्रसन्नता के साथ, बड़े अपबीट मूड में वो जीवन की चुनौतियों को ले पाएगा और उनको सॉल्व कर पाएगा।
हम्म।
और एक कंट्रीब्यूटिंग सिटीजन, अल्टीमेटली तो यही जो मुख्य बात वो ये है कि आप जीवन में कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, आपकी वजह से आपके परिवेश में आपके आसपास जो लोग रहते हैं वो कितना खुश होते हैं, वो कितना एनर्जाइज्ड होते हैं, वो कितना अच्छा फील करते हैं जस्ट because आप उनके संपर्क में हैं।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सब बदलाव बड़े सकारात्मक बदलाव हैं, हालाँकि अपनी चुनौतियाँ भी हैं, लेकिन इन सब सकारात्मक बदलावों से देश का जीवन, देश का जो सामूहिक जीवन है, हम सबका सामूहिक जीवन बेहतर हो पाएगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
हम्म। बहुत अच्छी बात आपने कही और वाकई में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा कि इक्कीसवीं सदी की आकांक्षाओं को ये पूरा करेगा। तो अ, हम भी यही उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले समय में जो आपने एक टर्म भी दिया कि लाइफ ओरिएंटेड ये पूरा एजुकेशन सिस्टम जो है अब हो रहा है धीरे धीरे। पहले ब, बड़ा ही जॉब ओरिएंटेड होता था या लाइवलीहुड ओरिएंटेड होता था, लेकिन जब लाइफ ओरिएंटेड होगा तो ऑफकोर्स उसमें जॉब, लाइवलीहुड, बिजनेस ये तो आ ही जाएगा, लेकिन आपका विजन जो है वो अपने आप, आपका जो होराइजन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अ, अ, मैं ये भी यहाँ पर जिक्र करना चाहूँगी श्रीवास्तव जी कि कुछ पिछले कुछ सालों में कोविड नाइन्टीन का जो प्रभाव है वो हम सब ने देखा, उसका जो एक नकारात्मक असर रहा, सबसे ज़्यादा मुझे लगता है इससे बच्चे ही प्रभावित हुए होंगे।
कहीं ना कहीं जो एजुकेशन है उसमें भी एक गैप आया है, एक शैक्षणिक भराव की ज़रूरत कहीं ना कहीं महसूस की गई। तो विद्यालय स्तर पर इस शैक्षणिक भराव के लिए क्या कदम उठाए गए, इससे संबंधित किन इससे संबंधित किन योजनाओं का क्रियान्वयन किया गया, इसके बारे में भी थोड़ा बताएँ।
जी आ, ये एक कोविड महामारी एक ऐसी त्रासदी थी जिसने पूरे विश्व को झकझोरा और पिछले दो वर्षों के कालखंड में आ, सभी प्रभावित हुए। और चूँकि विद्यार्थी सब बच्चे हैं और अभी उनकी मन मस्तिष्क कोमल है, इसलिए उनके ऊपर इसका आघात मैं ऐसा मानता हूँ कि गहरा पड़ा। सभी विद्यार्थी अधिकतर समय घर की चार दीवारी के बीच में ही कैद होके रह गए। इस कारण एक जो नकारात्मक बदलाव वो देखा गया कि चाइल्ड ओबेसिटी बढ़ी।
जी।
मैंने बहुत सारे लेख पढ़े जिसमें देखा गया क्योंकि विद्यार्थियों की आउटडोर एक्टिविटीज़ पूरी तरीके से सीमित हो गई और घर में ही रहना और टीवी देखना और खाना पीना तो एज़ यूजुअल चलता ही है।
हम्म
तो चाइल्ड ओबेसिटी बड़ी तेज़ी से बढ़ी कोविड के कालखंड में। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि बच्चे की जो चाइल्ड ओबेसिटी है, इस ओबेसिटी को हम लोग अपने विद्यालय में बाहरी गतिविधियाँ, खेलकूद की गतिविधियाँ इस तरीके से संचालित करें और बच्चों को भी बताएँ, जागरूक करें ताकि उनका वेट जो है वो आइडियल बॉडी मास इंडेक्स जो होना चाहिए उसके अनुसार रहे और जितना भी एक्स्ट्रा वेट उन्होंने गेन किया है उसको वो लूज़ करें ताकि उनके अंदर एक नया एनर्जी का एक न्यू सर्ज ऑफ एनर्जी वो उसको एक्सपीरियंस कर सकें। थी दूसरी मानसिक, क्योंकि विद्यार्थी अन्य विद्यार्थियों के साथ उनका संपर्क नहीं रहा, खेल कूद वाला संपर्क नहीं था, तो इस वजह से मानसिक तरह धरातल पे भी चूँकि वो अलग थलग पड़े रहे लंबे कालखंड तक, तो ज़रूरत है कि अब विद्यार्थी जब अन्य विद्यार्थियों से मिलें तो अगर उनके अंदर कोई गैप्स हैं आपस में बातचीत करने में, कोई रिलेशन जिसको बोलते हैं ना फ्रीजिंग ऑफ रिलेशन, तो वहाँ पर कुछ वार्मथ पैदा करें, विद्यार्थियों को आपस में मिलने जुलने का, ऐसी कुछ प्रतियोगिताएँ करें जिससे विद्यार्थी आपस में मिले जुलें, टीम वर्क करें, टीम में बेहतर कोऑर्डिनेशन हो, बेहतर सिनर्जी हो, तो ये सब प्रयास करके हम कोशिश करेंगे कि इन गैप्स को पूरा करें।
जी।
अब तीसरी जो बात है वो लर्निंग गैप्स है।
जी।
तो बहुत हद तक तो हमारे शिक्षकों का मैं शुक्रगुजार हूँ और हमारे प्राचार्य, इन सब लोगों ने समय की इस चुनौती को समझा और बड़ी तेज़ी से इन्होंने नई टीचिंग पेडागॉजी को अडॉप्ट किया, अडेप्ट किया और कुछ हद तक वो अडेप्ट भी हो गए, अब इसमें कुशल भी हो गए हैं वो इस ऑनलाइन टीचिंग पेडागॉजी को इस्तेमाल करने में, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए विद्यार्थियों का परस्पर संपर्क, टीचर के साथ मिलना, बातचीत करना, छोटा मोटा स्पर्श और पीठ में उनका टीचर का हाथ फेरना, ये सब बहुत ज़रूरी होता है छोटे बच्चों के लिए।
बिल्कुल।
तो चूँकि दो वर्ष के कालखंड में ये सब उनको नहीं प्राप्त हो पाया, इसलिए हो सकता है कि कुछ इनहिबिशंस बच्चों के अंदर आ गए हों, लेकिन अब हम इन सारी चुनौतियों को स्वीकारते हुए और इनके निदान के लिए जो भी प्रभावी कार्यक्रम है वो हम बना रहे हैं, उनको संचालित कर रहे हैं। और मैं ऐसा मानता हूँ कि जल्दी ही इन सब समस्याओं को हम लोग पीछे छोड़ करके और आगे आने वाले वक्त के लिए हम विद्यार्थियों को तैयार कर पाएंगे और शिक्षकों को भी तैयार कर पाएंगे।
जी। हम्म हम्म। जी अ, श्रीवास्तव जी, ये जो आपने बातें बताई हैं कि किस तरह से उस एक गैप को भरने की कोशिश की जा रही है, चाहे वो फिजिकल लेवल पे हो या मेंटल लेवल पे हो या अ, जो लर्निंग गैप आया है उसको भरने की हम बात करें, तो क्या केन्द्रीय विद्यालय संगठन भी आपने जो ये जो बताए हैं उपाय, वो इस तरफ अ, ये अ, उनकी मेथडोलॉजी है वो काम कर रहे हैं, और क्या प्रधानमंत्री अ, ने भी इस संबंध में कोई कदम उठाया है या इसको लेकर कोई गाइडलाइन जारी की गई है?
मंत्रालय के लेवल पे आ, जो प्रयास किए जा रहे हैं वो तो अनवरत रूप से चल ही रहे हैं, लेकिन केन्द्रीय विद्यालय संगठन के स्तर पे आ, आ, इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं और इनफैक्ट ये इनिशिएटिव एक कंटिन्यूअम, एक निरंतरता में चलते जा रहे हैं।
जी।
हर वर्ष हम अपने शिक्षकों को in service course, in service सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रदान करते हैं 21 दिवसीय, और इस 21 दिवसीय प्रशिक्षण जो कि दो स्पेल्स में किया जाता है, जिसमें शिक्षकों को इन सब चुनौतियों से रूबरू कराया जाता है और इन चुनौतियों से निपटने के लिए जो भी इफ़ेक्टिव स्ट्रेटजी है वो सब उनके साथ डिस्कस की जाती है। और इस वर्ष के जितने भी इन सर्विस कार्यक्रम थे उसमें सब में ऑनलाइन टीचिंग को कैसे और इफ़ेक्टिव बनाया जाए, कैसे और चाइल्ड फ्रेंडली बनाया जाए, कैसे और यूज़र फ्रेंडली बनाया जाए, ऐसी छोटी छोटी सी बातें, बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं लेकिन जिनका प्रभाव पड़ता है।
जी। हम्म हम्म।
अक्सर हम लोग उसको इग्नोर कर देते हैं। तो ये सब छोटी छोटी बातों को ले करके शिक्षकों को सबको जागरूक किया गया, किया जा रहा है।
जी।
और और अभिभावकों के लिए भी कार्यक्रम हैं। अभिभावकों को भी पेरेंट टीचर मीटिंग के मार्फत विद्यालयों में बुलाया जाता है और इन सब बातों से उनको भी अवगत कराया जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सब सकारात्मक जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं, इन सब के अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
जी श्रीवास्तव जी, बहुत अच्छी बातचीत आपसे हुई। समय बहुत कम है, बहुत संक्षिप्त में अगर जो बच्चे आपको सुन रहे हैं उनको कुछ एक संदेश आप देना चाहे, क्या होगा वो?
मैं बच्चों से यही कहना चाहूँगा कि जो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि प्रतियोगिता का स्तर तो बढ़ ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ अवसर भी बहुत उपलब्ध हो रहे हैं। ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में अगर आपके अंदर ग्लोबली डिज़ायरेबल एट्रीब्यूट्स हैं तो आप अपने लिए अवसर सृज, स्वयं भी सृजित कर सकते हैं। न केवल उपलब्ध अवसरों को आप ग्रहण कर सकते हैं, बल्कि आप अपने लिए अवसर सृजित भी कर सकते हैं।
बिल्कुल।
शारीरिक फिटनेस टॉप क्लास की अक्वायर करिए, योग के माध्यम से, एक अच्छे डाइट के माध्यम से और एक्सरसाइज के माध्यम से, एक खान पान में एक अनुशासन के माध्यम से, सोने के बारे में एक अनुशासन के माध्यम से एक शारीरिक फिटनेस बहुत टॉप क्लास का अर्जित करें। मानसिक फिटनेस और जो सोशल लेवल पे जो इंटरेक्शन है, सोशल क्वोशंट या स्पिरिचुअल क्वोशंट, इन सब सभी जो जीवन के जितने भी आयाम हैं, इन सब आयामों में आपके अंदर एबिलिटीज़ अच्छी होनी चाहिए। तो ये वो समय है जिस जिस समय का सदुपयोग करके आप अपने अंदर दक्षताएँ, अपने अंदर योग्यताएँ विकसित कर सकते हैं। तो इस समय का इस्तेमाल करें और अपने अंदर योग्यताएँ विकसित करें।
बहुत अच्छी बात आपने सोमित श्रीवास्तव जी कही कि अपने अंदर दक्षताओं का विकास करें, आपके अंदर जो भी पॉजिटिव है, जो भी अच्छा है, उसे और निखारें। ये 12 साल का वक्त जो है, जो स्कूलिंग है, इस दौरान ये बहुत अच्छा समय है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। बहुत अच्छी बातचीत आपसे श्रीवास्तव जी हुई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और जैसा कि श्रोताओं, परीक्षा पर चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि उनकी भावनाओं पर किसी ने अगर चाँद चाँद लगाने का काम किया है तो वो इस देश के बालक बालिकाओं ने किया है। देश और विदेश के बच्चों के साथ एक इनफॉर्मल इंटरैक्शन कर पीएम ने बच्चों के कोमल मन में कभी भी न मिटने वाली एक छाप छोड़ी है, कभी भी न भूलने वाली प्रेरणादायक स्मृतियाँ उन्हें दी हैं। आज के इस कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। संयुक्ता बनर्जी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
सुर्खियों में।